गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट 14 वीडियो है इस चैप्टर का। पार्ट 14 वीडियो में एक्सरसाइज 11.4 पे है, क्वेश्चन नंबर है 4। क्या निम्नलिखित फलनों को x के सापेक्ष अवकलित करिए। चलिए देखते हैं क्वेश्चन को। एक नंबर इसका यहाँ मान लेते हैं, माना y बराबर में दिया है x log x minus में x। चलिए इसको लिखते हैं differentiating with respect to x, तो क्या हो जाएगा dy by D x बराबर, इसको u into we पे ना, तो differentiation करेंगे x का तो वन आ जाएगा और log x को वैसे ही रखेंगे प्लस देकर x को वैसे रख के और log x का differentiation one by x minus x का differentiation वन हो जाएगा। यहाँ ये कट जाएगा, आ जाएगा आपके पास log x plus one minus one, ये भी कट जाएगा, यानी कि log x यहाँ से हमारा dy by D x का वैल्यू आ गया। समझ गए। चलिए अब इसका सेकंड नंबर देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर इसका टू देखते हैं। इसे भी मान लेता हूं मैं, यहाँ माना y बराबर में दिया है log x बटा x, लिखते हैं differentiating with respect to x, u by v पे है ना जी। चलिए तो dy by D x बराबर में हो जाएगा नीचे x का स्क्वायर, ठीक है, यहाँ log x का differentiation होता है वन बाई एक्स इंटू में आपका x रहेगा, फिर माइनस देके ऊपर वाले को वैसे ही रखे और नीचे वाले का differentiation यानी b का differentiation वन, ठीक है। तो यहाँ ये यहाँ कट जाएगा वन माइनस लॉग एक्स और बटा में एक्स स्क्वायर, यही हमारा आंसर आ गया dy by D x का। क्वेश्चन नंबर चार का तीन नंबर देखो, तीन नंबर में इसे भी मान लेते हैं, माना y बराबर में y बराबर में x का पावर फोर, x का पावर फोर लॉग x। चलिए इसको डिफरेंशिएट करते हैं, differentiating with respect to x, यहां से क्या हो जाएगा dy by D x. चलिए u into we पे ना, तो x का पावर फोर का हो जाएगा फोर एक्स क्यूब और log x वैसे ही रहेगा प्लस देकर x का पावर फोर को वैसे रख के log x का differentiation वन बाई एक्स, इसको काटेंगे यहाँ x cube हो जाएगा, यानी आ गया आपका four x cube log x और प्लस में x cube आपका आंसर हो गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। चलिए इसका चार नंबर देखो, ये भी u into we पे ही बनेगा, इसे भी मान लेते हैं हम यहाँ पर, माना y बराबर में दिया है log x into में sine e to the power x, लिखेंगे differentiating with respect to with respect to x, यहाँ से dy by D x बराबर में log x का क्या होगा वन बाई एक्स इंटू में sine e to the power x plus log x को वैसे ही रख देंगे, साइन का यहाँ पे हो जाएगा cos e to the power x है तो वो तो रहेगा ही, और e to the power x का differentiation करेंगे तो e to the power x ही होगा, यानी यहाँ से आ गया sine e to the power x by x plus e to the power x Cos e to the power x into में log x, यहाँ से आपका dy by D x का वैल्यू आ गया, डिफ्रेंशिएट करके आ गया, समझ गए। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, निम्नलिखित को x के सापेक्ष अवकलित ही करना है। चलिए हम लोग देखते हैं इसको, यहाँ गलत लिखा हुआ है, अवकलित करें। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन, यहाँ हम लोग मान लेते हैं, माना y बराबर में e to the power x sine x log x। इसको देखो आप देख रहे हैं ना, तीन फंक्शन प्रोडक्ट के फॉर्म में है, तो आप यहाँ लॉग लगा के भी बना सकते हो और बिना लॉग के भी यह बन जाएगा, क्योंकि u v और w तीन फंक्शन प्रोडक्ट में हो तो उसका differentiation हम लोग जानते हैं, ठीक है। तो हम लोग डायरेक्ट डिफ्रेंशिएट भी से कर सकते हैं, differentiating with respect to x। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, d y by d x, पहले e to the power x का differentiation तो इसका तो वही हो जाएगा, फिर इनटू में आपका साइन x log x, ठीक है, और फिर प्लस देखिए e to the power x वैसे ही रखेंगे और साइन का differentiation यहाँ कॉस हो जाएगा, फिर log x और प्लस, फिर अब चलेंगे e to the power x फिर साइन x और log x का क्या हो जाएगा वन बाई एक्स, यही ना हो जाएगा आपका। चलिए इसको देखो, इन दोनों में कुछ कॉमन है क्या, तो इन दोनों में हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर हम लोग आसानी से log x भी कॉमन कर सकते हैं, e to the power x भी कॉमन कर सकते हैं। तो e to the power x यहाँ बचेगा sin x प्लस में cos x और बाहर निकल गया log x और प्लस यहाँ e to the power x बटा x sin x, ये आपका आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। चलिए इसका सेकंड नंबर देखते हैं, टू नंबर। यहाँ पे मान लेते हैं, माना y बराबर में e to the power x plus में sin x बटा में वन प्लस log x। चलिए इसको डायरेक्ट डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं u by we पे, तो log लगाने की क्या जरूरत है, ऐसे ही हो जाएगा। Differentiating with respect to x, log लगाने से थोड़ा सा झमेला हो जाता है। वैसे क्वेश्चन आपको आने वाले हैं जिसमें log लगा के ही बनाना पड़ेगा। आगे चलिए यहाँ पे देखो नीचे वाले का स्क्वायर हो जाएगा, v का स्क्वायर होगा ना, तो वन प्लस log x का स्क्वायर, ठीक है। अच्छा इसका differentiation तो e to the power x का differentiation वही हो जाएगा साइन का cos x, फिर इनटू में इसको वैसे ही लिखेंगे one plus log x minus ऊपर e to the power x plus sine x को वैसे ही रख देंगे और वन का differentiation जीरो, log x का differentiation वन बाई एक्स। चलिए अब एक काम करते हैं, ऊपर एलसीएम ले लेते हैं। चलिए तो यहाँ पे एलसीएम लोगे तो किस तरह से, तो ऊपर एलसीएम यहाँ पर हो जाएगा आपका x, x जाके इसमें इंटू करेगा ना, यहाँ कुछ नहीं तो डिनोमिनेटर में इसके वन डाल दो, वन और x का एलसीएम लिए है। चलिए अब इसमें भाग करेंगे x, x जाके ऊपर इंटू करेगा तो आ जाएगा आपका वन प्लस लॉग एक्स, थोड़ा इसको ठीक कर देता हूं मैं यहाँ पर, इंटू में x और फिर इसको लिख देता हूं e to the power x plus cos x minus e to the power x, अच्छा यहाँ प्लस माइनस माइनस हो जाएगा ना साइन एक्स, और यहाँ बटा में है आपके log x one plus log x, one plus log x का होल स्क्वायर, या इसे इंटू कर जाएगा, यानी कि आ जाएगा आपका d y by d x का वैल्यू One plus log x into x e to the power x cos x minus e to the power x minus sine x बटा में आपका हो जाएगा x इंटू में वन प्लस लॉग एक्स का होल स्क्वायर। समझ गए? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए अगला देखो पांच का तीन नंबर। चलिए तीन नंबर देखते हैं। इसे मान लेता हूं मैं यहाँ पर y बराबर में लॉग, फिर ब्रैकेट के अंदर है e to the power x into में x minus two बटा x प्लस टू का पावर थ्री बाई फोर, इस तरह से दिया हुआ है। ठीक है, चलिए यहाँ लॉग है और अंदर इंटू में है तो इनको प्लस में दे सकते हैं ना, तो y बराबर हो जाएगा log e to the power x plus log x minus two बटा x प्लस टू का पावर थ्री बाई फोर। चलिए ये पावर नीचे उतर जाएगा, y बराबर x इंटू में लॉग e और यहाँ हो जाएगा three by four into log x minus two बटा में x प्लस टू। चलिए आगे इसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर y बराबर में लॉग e का वैल्यू वन तो x बच जाएगा x plus three by four, यहाँ डिवाइड में है तो फिर माइनस में कर सकते हैं log x minus two log x minus two और minus log x plus two. चलिए अब यहाँ पे अब हम लोग डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। Differentiating with respect to x, x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यहाँ से d y by d x, x का differentiation वन हो जाएगा plus three by four bracket के अंदर लॉग एक्स का one by x minus two, x का वन हो जाएगा और टू का जीरो हो जाएगा, तो उसे लिखने की जरूरत नहीं है। माइनस यहाँ भी one by x plus two, log x का वन बाई एक्स होता है ना जी, एक्स का differentiation वन और टू का जीरो, तो उसे भी लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि इंटू होगा वन से तो वही आ जाएगा। चलिए अब यहाँ देखो वन प्लस में थ्री बाई फोर, अंदर चाहो तो एलसीएम ले सकते हो, x माइनस टू इंटू में x प्लस टू, या इसमें भाग करेंगे x प्लस टू ऊपर चला जाएगा गुना करेगा, और फिर यहाँ पर इसमें भाग करेंगे x माइनस टू वन में जाके गुना करेगा। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। One plus three by four bracket के अंदर देखो क्या हो जाएगा, x प्लस टू माइनस का x और माइनस माइनस प्लस का टू, और नीचे देखो x minus two x plus two है तो एक्स स्क्वायर माइनस टू का square, a square minus b square formula लगा दिए, हो जाएगा आपका one plus three by four. यहाँ देखो क्या हो जाएगा, ऊपर आपका कट जाएगा ना एक्स एक्स, फोर बटा में एक्स स्क्वायर माइनस चार, यहाँ चार से चार काट देते हैं और अब एलसीएम ले लेते हैं, तो हमारा d y by d x यहाँ से आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस चार, एक्स स्क्वायर माइनस चार ये वन से जाके गुना करेगा तो वही आएगा एक्स स्क्वायर माइनस चार प्लस तीन, यानी कि हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस वन और एक्स स्क्वायर माइनस वन होगा, sorry x square minus one और बटा में x square plus four, x square minus four आपका आंसर आ गया। चलिए फाइव का फोर नंबर देखते हैं, फाइव का फोर नंबर, इसे भी मैं यहाँ पर मान लेता हूँ y बराबर में x log x बटा में e to the power x tan x, ठीक है। लिखते हैं u by we पे बनाते हैं, differentiating with respect to x, क्या हो जाएगा d y by d x, d y by d x बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे, सॉरी क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका आ जाएगा इसका स्क्वायर ना, यानी कि हो जाएगा यहाँ आपका e to the power x tan x का होल स्क्वायर, ये ना होगा। अच्छा ऊपर इसका differentiation, तो देखो ध्यान से आप डिफ्रेंशिएट करोगे, x का differentiation वन, log x को वैसे ही रखेंगे u into we पे करें, और प्लस x को वैसे ही रखें log x का वन बाई एक्स, इसका differentiation हो गया, इंटू में यह आएगा ना e to the power x और यहाँ पे फिर tan x है, माइनस x log x को वैसे ही रखेंगे और इसका differentiation u into we पे, तो e to the power x का e to the power x ही होगा, इंटू में tan x और plus e to the power x को वैसे रख के और tan x का हो जाएगा sec स्क्वायर x, यही ना होगा sec स्क्वायर x, यहाँ ब्रैकेट दे देंगे, ध्यान देना sec स्क्वायर x मैंने यहाँ लिखा है। चलिए अब देखते हैं क्या आता है। तो देखो यहाँ x से x कट जाएगा, चलिए इसी को थोड़ा सा मैं यहाँ चाहूंगा सीधा करके लिख देने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा, तो देखो दो यहाँ भी e to the power x है और इन दोनों में भी e to the power x है, तो कॉमन कर लूं क्या एक e to the power x को। चलिए तो यहाँ हो जाएगा आपका क्या, तो यहाँ बचेगा log x plus one into में, तो थोड़ा मिडिल ब्रैकेट दे देता हूँ, ठीक है, या छोटा ब्रैकेट देता हूँ, log x plus one into में यहाँ पर आपका tan x बचेगा, क्योंकि e to the power x हम लोग बाहर निकाल दिए हैं, ठीक है। और फिर यहाँ देखो यहाँ भी क्या हो जाएगा minus x log x into tan x और प्लस में sec square x, e to the power x बाहर निकल गया दोनों से, यहाँ भी कॉमन हो गया और यहाँ भी कॉमन हो गया, और नीचे हो जाएगा आपका e to the power x square है, e to the power x अलग अलग कर देते हैं, e to the power x का स्क्वायर इंटू में tan स्क्वायर x, तो यहाँ e to the power x एक e to the power x cut जाएगा, यानी बच जाएगा आपको, यही ना बचेगा, तो इसको सीधा कर दो tan x इंटू में log x plus one minus x log x bracket के अंदर tan x प्लस में sec स्क्वायर x और बटा में आपका e to the power x tan square x, यही आपका आंसर हो जाएगा। समझ में आया? क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो, कह रहा है y बराबर दिया हुआ है यहाँ पर a to the power x plus में root under one plus x बटा वन माइनस एक्स, कह रहा है d y by d x निकालिए x बराबर जीरो पर। तो पहले से तो हम लोग डिफ्रेंशिएट कर लेंगे, उसके बाद हम लोग देखेंगे क्या करना है हमें। X बराबर जीरो पे d y by d x निकालना है, तो पहले डिफ्रेंशिएट करते हैं। ये नहीं है कि पहले ही पुट कर देना, पहले नहीं पुट कर सकते हो। A to the power x का a to the power x into में लॉग ए, आपको पता है कि बेस में ही हमेशा रहता है, प्लस इसको आप देखो रूट में है तो one by two Root under one plus x बटा में वन माइनस एक्स इंटू अंदर you by we पे लगाएंगे वन प्लस एक्स और बाई में वन माइनस एक्स का, तो क्या हो जाएगा यहाँ से, तो वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है, वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर, ऊपर इसका differentiation करेंगे तो वन का जीरो और एक्स का वन, तो वन इंटू में आप देखो इसका, इसको वैसे ही रखेंगे वन माइनस एक्स को, फिर माइनस देखे ऊपर वन प्लस एक्स को वैसे ही रखे इसका differentiation, तो वन का जीरो इसका वन हो जाएगा, तो यहाँ माइनस है तो माइनस वन हो जाएगा। चलिए आगे अब इसे सॉल्व करते हैं, a to the power x into में लॉग ए और प्लस यहाँ देखो ये पलट जाएगा ना, यह ऊपर चला जाएगा, है ना, यह ऊपर चला जाएगा, कौन, वन माइनस एक्स, तो root under one minus x plus में वन प्लस एक्स, है ना, root under one minus x बटा में वन प्लस एक्स, और यहाँ वन बाई टू बाहर है वो तो रहेगा ही, इनटू आप देखो ऊपर सॉल्व करके वन माइनस एक्स, यहाँ देखो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी कि वन प्लस एक्स और बटा में ब्रैकेट के अंदर वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। यहाँ देखो एक्स से एक्स कट जाएगा, यहाँ वन वन टू हो जाएगा ना, यानी अब यहाँ से d y by d x जो होगा वह a to the power x log a और प्लस यहाँ देखो one by two root under one minus x बटा one plus x into two बटा में वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। देखो टू से टू कट जाएगा, यानी कि अब फाइनली हमारा d y by d x जो हो गया a to the power x log a और plus root under one minus x बटा में one plus x into one by one minus x का होल स्क्वायर, यही ना होगा। एट एक्स बराबर जीरो पर निकालना है, एट एक्स बराबर जीरो पर d y by d x, तो d y by d x और बेस में ऐसे लिखा जा सकता है एट एक्स बराबर जीरो, ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। ए का पावर जीरो लॉग ए और प्लस यहाँ root under one minus zero बटा वन प्लस जीरो, एक्स की जगह जीरो पुट कर रहे हैं, और इंटू में one by one minus zero का होल स्क्वायर, ठीक है, वन माइनस जीरो का होल स्क्वायर। चलिए यहाँ सॉल्व करते हैं, तो ए का पावर जीरो वन हो जाएगा, तो बच जाएगा आपका लॉग ए, ठीक है, और प्लस ये देखो ये भी वन आएगा, ये भी वन आएगा, इंटू होगा वन, ये आपका आंसर हो गया, समझ गया। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, यहाँ दिया है कि x बराबर में y log x y, और हमें यह दिखाना है कि dy by D x का वैल्यू यह होगा, ठीक है। चलिए तो इसे प्रूव करते हैं। यहाँ हमारे पास दिया है x बराबर में y log x y, तो इंटू में तो इसे प्लस में लिख सकते हैं, तो x बराबर में हो जाएगा y, यहाँ आ जाएगा आपका log x plus में log y, ठीक है। अच्छा, अगर मैं यहाँ से पूछूं आपसे कि log x plus log y का वैल्यू क्या होगा, तो आप कहोगे कि सर x बटा y हो जाएगा, है ना, x बटा y हो जाएगा। क्यों ऐसा कह रहा हूँ, क्योंकि हमें प्रूफ में यह आपका गायब हो जा रहा है, इसलिए मैं इसका वैल्यू पहले ही निकाल ले रहा हूँ, ठीक है। अब इसको यहाँ पे मैं डिफ्रेंशिएट करता हूँ x के रेस्पेक्ट में, तो x का differentiation वन, अच्छा y का Differentiation, इसको u into we पे बना होगा ना, तो y का differentiation d y by d x into में आपका यह तो रहेगा ही log x plus log y, ठीक है, और फिर आप प्लस दे दो, y को वैसे ही रखेंगे और इसका Differentiation, तो log x का one by x, log y का वन बाई वाई और y का यहाँ पर d y by d x हो जाएगा इतना। चलिए अब यहाँ log x plus y का वैल्यू x बटा y है, तो वो यहाँ मैं रख देता हूँ वन बराबर में x बटा y इंटू में x बटा y इंटू में d y by d x, समझ गए ना, इसके जगह पर मैंने ये वैल्यू रख दिया x बटा y। चलिए और प्लस यहाँ y बटा x ये इंटू हो गया, और इसमें इंटू होगा तो y से y कट जाएगा, आपका बच जाएगा d y by d x, यही ना बचेगा। चलिए ये y by x को उधर भेज देता हूँ और इन दोनों में से मैं d y by d x common करता हूँ, तो one minus y by x, यहाँ इन दोनों में से d y by d x common करेंगे तो x बटा y और माइनस का सॉरी प्लस का वन, ये प्लस का वन ही बचेगा यहाँ पे, और इंटू में d y by d x. देखा ना, इन दोनों में से d y by d x common कर लिए, यहाँ एलसीएम ले लो x माइनस वाई, यहाँ अंदर एलसीएम लेंगे y तो हो जाएगा x plus y into d y by d x. तो फाइनली यहाँ से आपके d y by d x का वैल्यू निकल जाएगा, ये भाग वाला गुना में गुना वाला भाग में y बटा x और इंटू में आपका x माइनस वाई और नीचे बटा में है आपका x प्लस वाई, यही ना हमें प्रूव करना था, समझ गए। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, इस तरह का क्वेश्चन तो हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं। देखिए ये y का वैल्यू दिया है, हम लोग dy by D x निकाला, इसे हम लोग बना सकते हैं जल्दी। Y बराबर दिया है root under log x plus में root under log x plus में रूट अंडर लॉग x, यह कहाँ तक चला गया है, तो ये आपके इंफिनिटी तक गया है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। हम लोग एक लॉग x को वैसे रख लेंगे और इन सबको हटा के मैं y लिख दूंगा, समझ रहे ना y क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि यह इन्फिनिटी तक गया है, एक को ऐसे रख देंगे तो बाकी का भी जो वैल्यू होगा वो भी y का ही वैल्यू होगा। आप देख रहे हो ना, ये किसका वैल्यू y का, तो इसको हटाओगे तो y नहीं आ जाएगा। अब लिखेंगे दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर, यानी स्क्वायरिंग बोथ साइड, ठीक है, दोनों तरफ वर्ग करते हैं तो यहाँ वाई स्क्वायर इधर हो जाएगा, रूट हट जाएगा आपका लॉग एक्स प्लस वाई, ठीक है। अब लिखता है differentiating with respect to x, तो यहाँ हो जाएगा टू वाई इंटू में d y by d x, अच्छा लॉग एक्स का वन बाई एक्स और वाई का d y by d x, d y by d x वाले को एक तरफ करते हैं, इसको इधर ले जाएंगे तो two y d y by d x minus का d y by d x बराबर वन बाई एक्स। यहाँ देखो d y by d x common हो जाएगा तो two y minus one d y by d x बराबर में वन बाई एक्स, तो यहाँ से हमारा d y by d x का वैल्यू आ गया वन बाई एक्स इंटू में टू वाई माइनस वन, यही ना हमें साबित करना था। आ गया, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, यहाँ d y by d x नहीं है, इसके बाद जो भी क्वेश्चन है ना सब में दोनों तरफ लॉग लेकर ही बनाना है, ठीक है, जितने भी क्वेश्चन दिए गए सब में लॉग लेकर ही बनाना है। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं, फर्स्ट नंबर यहाँ दिया है y बराबर x का पावर वन बाई एक्स, तो यहाँ लिखेंगे टेकिंग लॉग बोथ साइड, बिना लॉग लगाए अब ये बनने वाला नहीं है, taking log बोथ साइड, ठीक है, क्या हो जाएगा log y बराबर में हो जाएगा log x का power one by x, log लगाने से आसानी से बन जाएगा। चलिए log y बराबर में हो जाएगा यहाँ पर वन बाई एक्स, पावर नीचे उतर गया और इनटू में log x। चलिए इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे u into v पे। चलिए लिखते हैं differentiating with respect to x, तो log y क्या वन बाई वाई और y का हो जाएगा आपका dy by D x. चलिए इसका differentiation करते हैं, तो देखो वन बाई एक्स का हो जाएगा minus one by x square, log x को वैसे ही रखेंगे, प्लस वन बाई एक्स को वैसे रख के और log x का वन बाई एक्स, ठीक है, log x का वन बाई एक्स। चलिए यहाँ पे देखो dy by D x बराबर में y ऊपर जाके इंटू में, मैं इसको पहले लिख देता हूँ one by x square minus का one by x square log x. चलिए वन बाई एक्स स्क्वायर को बाहर निकाल देता हूँ और y का वैल्यू रख देता हूँ। तो y का वैल्यू क्या है, y का वैल्यू है आपके पास x का power one by x, x का पावर वन बाई एक्स, यही ना y का वैल्यू है, और एक्स स्क्वायर बाहर निकल गया और ब्रैकेट के अंदर हो गया आपका वन माइनस में log x। तो इतना भी आप इसे आंसर के रूप में छोड़ सकते हैं। चलो इसका सेकंड नंबर देखते हैं, टू नंबर। माना y बराबर में दिया है, सॉरी मानने की जरूरत ही नहीं है, पहले से ही दिया है। चलिए y बराबर में दिया है x का पावर y, लिखेंगे differentiate, sorry taking log both side, taking log both side, दोनों तरफ log लेंगे, टेकिंग log बोथ साइड। चलिए देखते हैं, दोनों तरफ log लगाओगे, log y बराबर में हो जाएगा log x का पावर y, पावर नीचे उतर जाएगा, log y बराबर में y इंटू में log x, लिखेंगे differentiating with respect to x, x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको। तो देखो तो log y का one by y, one by y और y का हो जाएगा dy by D x. चलिए यहाँ पे देखो u into we पे y का differentiation dy by d x into में log x प्लस y को वैसे ही रखे log x का वन बाई एक्स, यही ना होगा आपका। चलिए आगे देखते हैं, चलिए अब dy by D x वाले को एक तरफ करना होगा ना, आगे देखते हैं इसको। तो यहाँ इसको इधर लाएंगे तो one by y d y by d x minus का log x d y by d x बराबर में y बटा x, यही ना है। D y by d x common कर लो, one minus y, one by y minus log x into d y by d x बराबर में y बटा x। अंदर यहाँ एलसीएम ले लेते हैं, y one minus y log x d y by d x बराबर में y बटा x। चलिए भाग वाला गुना में गुना वाला भाग में, तो यहाँ से हमारा d y by d x हो जाएगा वाई स्क्वायर बटा में x into one minus y log x, यही आपका आंसर हो जाएगा। समझ गए। चलो इसका देखते हैं तीन नंबर।
दिया है y बराबर में x का पावर log x, direct भी डिफ्रेंशिएट हो सकता है या चाहे लिख लेते हैं taking log both side, taking log both side. अब सब log लेके ही बनाते हैं, log both side आसानी से बन जा रहा है। Log y बराबर में हो जाएगा log x का पावर log x, ठीक है, पावर नीचे उतर जाएगा तो log y बराबर में हो जाएगा log x into में log x, ठीक है। चलिए, यानी कि इसे log x का होल स्क्वायर भी लिख सकते हैं, log y बराबर में log x का होल स्क्वायर ऐसे लिख सकते हैं ना। चलिए अब डिफ्रेंशिएट कर दो, लिखेंगे differentiating with respect to x, तो क्या हो जाएगा वन बाई वाई इंटू में d y by d x बराबर में, यहाँ देखो टू नीचे उतरेगा पावर और पावर में से एक घट जाएगा, टू लॉग एक्स और लॉग एक्स का वन बाई एक्स, या जाके उधर इंटू करेगा तो d y by d x बराबर में हो जाएगा y into two log x और बटा में x या वन बाई एक्स भी लिख सकते थे। चलिए y का वैल्यू यहाँ पे सिर्फ रख दो, तो x का power log x into two log x बटा में x, यहाँ से हमारा differentiation आ गया, d y by d x आ गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। चलिए नौ का चार नंबर देखते हैं, फोर नंबर। यहाँ देखो y बराबर में दिया है x का power x plus one by x, यहाँ लिखते हैं taking log both side, taking log both side, दोनों तरफ log लेते हैं, क्या हो जाएगा log y बराबर में हो जाएगा log x का power x plus one by x, power नीचे उतरेगा, log y बराबर आ जाएगा one sorry x plus x plus one by x, x plus one by x into में log x, इसको u into we पे डिफ्रेंशिएट करते हैं, differentiating with respect to x। चलिए इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, देखते हैं क्या आता है। वन बाई वाई इंटू में d y by d x बराबर, इसका differentiation करो तो x का differentiation यहाँ पर वन हो जाएगा, x का differentiation वन हो जाएगा और वन बाई एक्स का minus one by x square into में log x plus, इसको वैसे ही रख देते हैं x plus one by x into log x का वन बाई एक्स, ठीक है। चलिए अब इसको y को इधर लाके गुना करते हैं तो d y by d x बराबर में y इंटू, एक काम करता हूं मैं इसे पहले लिख लेता हूं इसको इंटू करके, तो इंटू करोगे तो x में x, x में वन बाई एक्स है तो वन और इसमें होगा तो वन बाई एक्स स्क्वायर, ठीक है, और माइनस सॉरी प्लस है ना, प्लस ही है दोनों, one minus one by x square log x, यही ना होगा। चलिए अब यहाँ पे जो y का वैल्यू था उसे हम लोग रख देते हैं x का power X plus one by x. तो y का वैल्यू हो जाएगा x का power x plus one by x into में one plus one by x square plus one minus one by x square log x, ये आपका आंसर आ गया। समझ गए। चलिए अगला देखो, इसका फाइव नंबर, y बराबर में दिया है x का पावर cos इनवर्स x, लिखेंगे taking log both side, taking log both side, दोनों तरफ log लेते हैं तो यहाँ हो जाएगा log y बराबर में log x का पावर cos इनवर्स x, यानी कि log y बराबर हो जाएगा cos इनवर्स x इंटू में log x। तो इसे अब u इंटू we पे डिफ्रेंशिएट करते हैं। चलिए लिखते हैं differentiating with respect to x, क्या हो जाएगा वन बाई वाई इंटू में d y by d x बराबर, इसका differentiation cos इनवर्स का क्या होता है minus one by root under one minus x square, log x को वैसे ही रखेंगे, फिर प्लस देखिए cos इनवर्स को वैसे ही और log x का वन बाई एक्स इंटू में, ठीक है। चलिए y को ले जाते हैं गुना में, तो d y by d x बराबर y इंटू, इसको पहले लिख ले क्या आपका हो जाएगा one by x cos inverse x minus minus one by root under one minus x square और इंटू में आपका log x। y का वैल्यू रख देते हैं तो y का वैल्यू है x cos inverse x, x का पावर cos इनवर्स x, यही ना क्वेश्चन में दिया है, इंटू में one by x cos inverse x minus one by root under one minus x square log x, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो इस वीडियो में यहीं तक रहने देते हैं, नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, तब तक के लिए इस वीडियो में यहीं तक। और इससे रिलेटेड जो भी वीडियो देखना होगा सीधे डिस्क्रिप्शन में जाना, आपको पूरे बुक का लिंक मिलेगा। वीडियो को लाइक शेयर करना नहीं भूलेंगे और कमेंट करके जरूर बताएंगे कि हमारे चैनल के वीडियो आपको कैसे लगते हैं। Thanks for watching the video.